Hello friend, welcome to my channel medicine knowledge में। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को दबाए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और हम जानने वाले हैं thrombophob जेल और ऑइंटमेंट यानी मलहम के बारे में देखते हैं कि दोनों में अंतर क्या है। thrombophob ointment का कॉम्बिनेशन है हेपरिन सोडियम बेंजिल निकोटिनेट है और जेल का कॉम्बिनेशन है हेपरिन जेली और इसे Zydus फोर्टीजा द्वारा बनाया जाता है और ये 20 ग्राम में आता है और जेल का प्राइस है 101 तरह रुपया छह पैसा और ऑइंटमेंट का प्राइस है एक सौ नौ रुपया पचपन पैसा। चलिए जानते हैं ये किस काम आता है। इसका उपयोग थ्रोम्बोफ्लेबिटिस के इलाज के लिए किया जाता है। यह एक ऐसी स्थिति है जिसमें रक्त के थक्के की उपस्थिति से नस में सूजन या लालिमा होती है। जब प्रभावित क्षेत्र पर लगाया जाता है तो thrombophob ointment त्वचा में प्रवेश करता है, जो सूजन और दर्द को कम करने और तेजी से उबरने में मदद करता है। और जब कभी इंजेक्शन हम लेते हैं, कभी-कभी सूजन रक्त के थक्के जम जाते हैं, उसमें ये बेहतर काम करते हैं। चलिए जान लेते हैं दोनों में अंतर। दोनों एक ही काम करता है, लेकिन thrombophob ointment में बेंजाइल निकोटिनेट होने के कारण ये हेपरिन खून का थक्का बनाने में शामिल एंजाइमों को निष्क्रिय कर देता है और बेंजाइल निकोटिनेट के कारण छोटी-छोटी रक्तवाहिनियां बड़ी हो जाती हैं और प्रभावित क्षेत्र में रक्त का प्रवाह बढ़ जाता है, जिससे संबंधित रोग लक्षण से राहत मिलती है। देखते हैं इसका कोई साइड इफेक्ट है या नहीं। thrombophob के सुरक्षा व हानि करने वाले प्रभावों के विषय में किसी तरह की कोई रिसर्च नहीं हुई है, इसलिए इसे के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता है। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। Thanks for watching this video.